आज हम बनाएंगे zarda Chaal, वो भी एकदम एक एक खिला खिला चावल होगा और आप देख सकते हैं ये एकदम कितने जूसी लग रहे हैं। तो गाइज़ आज इसकी रेसिपी मैं आपको ऐसी शेयर करूंगी कि आप इन्हें बना सकते हैं सिर्फ 10 से 12 मिनट में। ये बहुत ही झटपट बनके तैयार हो जाते हैं। जब भी आपका मीठा खाने का दिल करे तो आप इसे 10 मिनट में बना के तैयार कर सकते हैं।
हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं संजना और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल bigmoody girl.
तो गाइस zarda Chaal बनाने के लिए आप घर में जो भी चावल हो आप वो चावल ले सकते हैं। तो फ्रेंड्स इधर मैंने 2 कटोरी चावल को पानी से अच्छे से 2 से 3 बार धुल लिया है और अब मैं इन्हें भिगोने के लिए छोड़ रही हूँ करीब 1 घंटे के लिए। तो फ्रेंड्स अब मैं आपको ये 1 घंटे बाद दिखा रही हूँ, ये अच्छे से भीग चुके हैं। इसके साथ ही हमें चाहिए कुछ ड्राई फ्रूट्स, चीनी, इलायची, किशमिश और देसी घी। तो आज का zarda Chaal हम बनाएंगे कुकर में। कुकर में ये बहुत ही जल्दी बन के तैयार हो जाएंगे। तो इसमें मैंने ले लिया है देसी घी और अब जो हमने ड्राई फ्रूट्स लिए थे इसे हम इन्हें अच्छे से भून लेते हैं। तो हल्की धीमी आंच में हमें इन्हें 1 से 2 मिनट अच्छा गोल्डन ब्राउन होने तक भून लेना है। तो गाइस देख सकते हैं कि ये हल्के हल्के गोल्डन ब्राउन होने लगे हैं। तो अब हम इन्हें निकाल लेते हैं। तो इसमें मैंने थोड़ा सा घी और डाल दिया है और अब मैं इसमें डाल रही हूँ 2 चम्मच के करीब सौंफ। सौंफ डालने से हमारे जो जर्दे का टेस्ट आएगा वो बहुत ही अच्छा आएगा। 4 से 5 हरी इलायची। तो फ्रेंड्स अब हम इसमें ऐड करेंगे अपने भीगे हुए चावल और अब हमें इन्हें 1 से 2 मिनट के लिए अच्छे से भूनेंगे। फ्लेम को हमें धीमा ही रखना है। तो चलिए हम बाकी के आगे के काम कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स इधर मैंने ले लिया है फूड कलर। अगर आपके पास फूड कलर नहीं है तो आप हल्दी का यूज भी कर सकते हैं। फूड कलर को ऐड करने के बाद हमारे जो चावल का कलर है वो बहुत ही अच्छा निखर के आएगा। तो चलिए चावल अच्छे से भुन गए हैं तो मैं इसमें ऐड कर देती हूँ किशमिश और जो हमने चीनी ली थी 1 कटोरी चीनी। गाइस मैंने 2 कटोरी चावल लिए हैं तो मैं इसमें 1 फुल कटोरी चीनी का यूज़ कर रही हूँ। गाइस ये चावल खाने में तो बहुत अच्छे लगते ही हैं, साथ ही साथ बहुत ही इंस्टेंट रेसिपी। आप देख ही सकते हैं कि जितनी देर में आप नॉर्मल चावल पका के तैयार करेंगे उतनी देर में आपका ये zarda Chaal बन के तैयार हो जाएगा। आप चाहें तो आप zarda Chaal बसंत पंचमी में जब येलो प्रसाद की ज़रूरत पड़ती है तब भी इन्हें बना सकते हैं। तो गाइस इसमें मैंने ऐड कर दिया है थोड़ा सा पानी और जो हमने अब फूड कलर ऐड किया था अब वो पानी मैं इसमें मिक्स कर देती हूँ। इसमें मैं 1 कप के करीब दूध भी ऐड करूँगी गाइस। अभी मैंने 2 से 4 चम्मच दूध ले लिया है और इसमें डाला है कुछ केसर के धागे। केसर से हमारे जो चावल हैं उसका टेस्ट और अच्छा आ जाएगा। अगर आपके घर में दूध नहीं है तो आप दूध स्किप कर दें, दूध ना डालें।
तो गाइस चावल में पानी ऐड करते समय आप ध्यान रखें कि इसमें पानी बहुत ज़्यादा ना डालें। आपके जितने चावल हैं आप उससे एक इंच पानी ज़्यादा रखें, बस इससे ज़्यादा पानी आप ना डालें। फ्रेंड्स, मैं इसमें गरी डालना भूल गई थी तो मैं इसमें अब गरी डाल देती हूँ। और अब हम इसे कुकर का ढक्कन बंद करके इसे एक धीमी और एक तेज़ आंच पर इसे पका लेंगे। एक तेज़ और एक धीमी आंच में आपके चावल अच्छे से पक के तैयार हो जाएंगे। तो फ्रेंड्स, अब मैं आपको इन्हें निकाल के दिखा देती हूँ। तो ये आप देख सकते हैं कि एकदम एक एक है, एकदम खिला खिला चावल हमारा बन के तैयार हुआ है। तो गाइस, जो ड्राई फ्रूट्स हमने पहले रोस्ट किए थे उनको काट के अब हम इसमें ऐड कर देते हैं, जिससे कि इनका जो क्रंचीनेस है वो बना रहेगा। तो गाइस देखा, 10 मिनट में हमने तैयार कर लिया एकदम खिला खिला कलरफुल और जूसी जूसी zarda RICE. हुए ना एकदम बढ़िया तैयार। तो गाइस अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें। तो गाइस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस कर लें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। Bye bye.